बच्चों, हम बात कर रहे हैं अपूर्ण अधिलेखों की, जिसके अंकित प्रश्नों को हम हल कर रहे थे और हमने आपके प्रश्न संख्या 14 तक पिछले वीडियो में हल कर लिया था। आज भाग 10 में हम लेकर आए हैं प्रश्न संख्या 15 से लेकर प्रश्न संख्या 23 तक। तो आइए शुरू करते हैं आपके पाठ्यपुस्तक के अंकित प्रश्न। अंकित प्रश्न संख्या 15, निम्नलिखित सूचनाओं से लेनदार को भुगतान की गई राशि, यानी आपको ये बताना है कि क्रेडिटर को कितना पे किया गया है। 31 मार्च 2017 को विविध लेनदार 1,80,425, प्राप्त बट्टा 26,000, बट्टा दिया 24,000, क्रय वापसी 37,200, विक्रय वापसी 32,200, स्वीकृत विपत्र 1,99,000, विपत्र का लेनदारों को हस्तांतरण, इसका मतलब है आपने अपने विपत्र लेनदारों को बेचे हैं जिसकी राशि है 26,000। 1 अप्रैल को लेनदार 2,09,050 रुपए, कुल क्रय 8,97,000 और नकद क्रय दे रखा है 1,40,000। सूचनाओं को पढ़ने के बाद यह पता चलता है कि इसमें कुछ मदें ऐसी हैं जो क्रेडिटर अकाउंट में नहीं आएगी। तो आइए एक बार पहले आपको वो समझा देते हैं। ये है क्लोजिंग बैलेंस, जिसे क्रेडिटर एक लायबिलिटीज की मद है, इसलिए इसका closing balance to balance CD लिखा जाएगा नीचे ही नीचे। प्राप्त बट्टा की एंट्री होती है creditor account debit to discount, तो क्रेडिटर अकाउंट में लिखा जाएगा टू डिस्काउंट। बट्टा दिया नहीं आएगा क्योंकि लेनदारों को बट्टा दिया नहीं जाता, बल्कि लेनदारों से बट्टा प्राप्त किया जाता है। इसकी एंट्री होती है discount account debit to debtor, तो ये डेटर अकाउंट की मद है। क्रय वापसी, इसकी एंट्री होगी creditor account debit to purchase return, तो ये क्रेडिटर अकाउंट में टू परचेज रिटर्न आ जाएगा। विक्रय वापसी नहीं आएगा, ये भी डेटर अकाउंट की मद है जिसकी एंट्री होती है sales return account debit to debtor. स्वीकृत विपत्र creditor account debit to BP, विपत्र का लेनदारों को हस्तांतरण, इसकी एंट्री होती है creditor account debit to BR। यही एकमात्र ऐसी एंट्री है जिसमें बीआर और क्रेडिटर का कनेक्शन होता है। ओपनिंग बैलेंस जो है वो बाय बैलेंस बीडी लिखा जाएगा। कुल क्रय 8,97,000 रुपए है, जबकि नकद क्रय 1,40,000 रुपए है। स्टूडेंट्स इसको इसमें से घटा दीजिए तो आपको पता चलेगा उधार क्रय जिसका अमाउंट है 7,57,000 और ये 7,57,000 क्रेडिटर अकाउंट में बाय परचेज लिखा जाएगा क्योंकि उधार क्रय की एंट्री होती है purchase account debit to creditor. चलिए तो शुरू करते हैं क्रेडिटर अकाउंट बनाना, ताकि हमें यह पता चल सके कि हमने क्रेडिटर को कितना पेमेंट किया है। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस लिखेंगे 2,09,050, तो लिख दीजिए बाय बैलेंस बीडी 2,09,050।
इसके अलावा अगर बात करूं तो इसके बाद क्लोजिंग बैलेंस एक अस्सी चार सौ पच्चीस, क्लोजिंग बैलेंस लिख दीजिए एक लाख अस्सी हजार चार सौ पच्चीस रुपए, बट्टा प्राप्त छब्बीस हजार टू डिस्काउंट, क्योंकि इसकी एंट्री होती है creditor account debit to discount. उसके बाद में बट्टा दिया नहीं आएगा, क्रय वापसी सैंतीस हजार दो सौ जिसकी एंट्री होती है creditor account debit to purchase return, तो टू परचेज रिटर्न लिख दीजिए सैंतीस हजार दो सौ रुपए। इसके बाद अगर बात की जाए तो स्वीकृत विपत्र जिसकी एंट्री होती है creditor account debit to BP, तो टू बीपी एक लाख निन्यानवे हजार रुपए। इसके अलावा अगर बात की जाए तो विपत्रों का लेनदारों को हस्तांतरण जिसकी एंट्री होगी creditor account debit to BR, तो टू बी आर लिख दीजिएगा छब्बीस हजार रुपए। उधार परचेज जो आपने मालूम करी है कितनी है, सात लाख सत्तावन हजार, तो ये लिख दीजिए बाय परचेज सात लाख सत्तावन हजार। अब इसका योग लगाकर अंतर की राशि को टू कैश हम लिखेंगे, तो अगर हम जब इसका योग लगाते हैं तो ये आता है क्रेडिट साइड का नौ लाख छियासठ हजार पचास और डेबिट की मदों का जब हम योग लगाते हैं तो वो आता है चार लाख अड़सठ हजार छह सौ पच्चीस रुपए। अब इसका अंतर जब हम निकालते हैं तो इसका अंतर आता है चार लाख सत्तानवे हजार चार सौ पच्चीस रुपए, वो आप यहां लिख दीजिए और दोनों तरफ का योग लगा दीजिए नौ लाख छियासठ हजार पचास। अगर आपकी पाठ्य पुस्तक के उत्तर की बात करें तो आपकी पाठ्य पुस्तक का उत्तर इस प्रश्न का गलत दिया हुआ है, वो चार लाख चालीस हजार कुछ रुपए है जो कि गलत है, क्योंकि दिए गए जो डेटा है उसके अनुसार इसका उत्तर यही होगा। चलिए प्रश्न संख्या पंद्रह पूरा करने के बाद अब बात करते हैं प्रश्न संख्या सोलह की। प्रश्न संख्या सोलह, निम्न से उधार क्रय ज्ञात करें। नकद क्रय एक अप्रैल 2016 को लेनदारों का शेष पैंतालीस हजार रुपए है और नकद क्रय एक लाख चालीस हजार रुपए है। इकतीस मार्च 2017 को लेनदारों का शेष छत्तीस हजार है, लेनदारों को रोकड़ भुगतान एक लाख अस्सी हजार है, लेनदारों को चेक से भुगतान साठ हजार है, रोकड़ क्रय पिचहत्तर हजार है, लेनदारों से प्राप्त बट्टा चौवन सौ रुपए है। बट्टा दिया पांच हजार, लेनदारों को देय विपत्र बारह हजार सात सौ पचास, क्रय वापसी पिचहत्तर सौ, देय विपत्र अनादृत आपका तीन हजार, प्राप्य पत्र का लेनदारों को हस्तांतरण पैंतालीस सौ, लेनदारों को दिए गए प्राप्य पत्र अनादृत अठारह सौ, विक्रय वापसी सैंतीस सौ। अब अगर यहां बात की जाए तो आपको मालूम करना है कौन सा क्रय? उधार क्रय। और उधार क्रय के लिए आपको बनाना होगा टोटल क्रेडिटर अकाउंट। लेकिन टोटल क्रेडिटर से पहले ये देख लें कि यहां अगर बीपी की सूचना दे रखी है तो बीपी के ओपनिंग क्लोजिंग दे रखे हैं तो हो सकता है बीपी अकाउंट बनाना पड़े। तो बीपी से संबंधित अगर हम सूचना देखें तो केवल एक ही दे रखा है बीपी अनादृत, तो इसकी एंट्री होगी आपके BP account debit to creditor. इसके अलावा बीपी से संबंधित और कोई सूचना नहीं है, इसलिए बीपी अकाउंट लेनदारों को देय विपत्र, एक और है creditor account debit to BP, इसकी एंट्री हो जाएगी, लेकिन बीपी का ओपनिंग क्लोजिंग नहीं दिया हुआ। अगर बीपी अकाउंट का ओपनिंग अकाउंट या क्लोजिंग बैलेंस आपको दिया हुआ होता तो पहले बीपी अकाउंट बनता और उससे जो रिजल्ट निकलता वो क्रेडिटर अकाउंट में ट्रांसफर होता, फिर क्रेडिटर अकाउंट बनता। लेकिन यहां ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है, तो लेनदारों का ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट साइड में जाएगा और क्लोजिंग बैलेंस डेबिट साइड में जाएगा। तो सबसे पहले ये ही लिखते हैं टू नकद क्रय आता नहीं है क्रेडिटर अकाउंट में, क्योंकि नकद क्रय की एंट्री क्या होती है, purchase account debit to cash. तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं, ओपनिंग बैलेंस दे रखा है पैंतालीस हजार, तो बाय बैलेंस बी डी पैंतालीस हजार, और क्लोजिंग बैलेंस दे रखा है छत्तीस हजार, तो टू बैलेंस सी डी छत्तीस हजार। इसके अलावा अगर बात करें लेनदारों को रोकड़ भुगतान creditor account debit to cash, लेनदारों को चेक से भुगतान creditor account debit to bank. तो ये दोनों क्रेडिटर अकाउंट में टू कैश और टू बैंक के नाम से लिखे जाएंगे। टू कैश एक लाख अस्सी हजार और टू बैंक साठ हजार। जिस जिस तरीके से सूचना दी गई है उसकी एंट्री करते जाइए, जो एंट्री इसमें आनी है वो लिख दीजिए। अब कौन सी एंट्री आएगी, जिस एंट्री में क्रेडिटर शब्द आएगा वो आएगी। लेनदारों को चेक से भुगतान कर दिया। इसके बाद में रोकड़ क्रय नहीं आएगा, रोकड़ क्रय और नकद क्रय एक ही है, वो दोनों नहीं आएंगे। लेनदारों से प्राप्त बट्टा चौवन सौ, लेनदारों से प्राप्त बट्टा चौवन सौ जिसकी एंट्री होगी creditor account debit to discount, तो टू डिस्काउंट लिख दीजिए। कितना अमाउंट है, चौबीस सौ रुपए, नहीं चौवन सौ रुपए, तो टू डिस्काउंट चौवन सौ। इसके बाद में आगे अगर बढ़े तो बट्टा दिया, इसकी बट्टा हम देनदारों को देते हैं जिसकी एंट्री होती है discount account debit to debtor, तो वो इसमें नहीं आएगा। लेनदारों को देय विपत्र, इसकी एंट्री होती है creditor account debit to BP, तो टू बीपी बारह हजार सात सौ पचास। अगली एंट्री की अगर बात करूं तो अगली जो एंट्री है वो है क्रय वापसी, जिसकी एंट्री होती है creditor account debit to purchase return, तो टू परचेज रिटर्न पिचहत्तर सौ। इसके अलावा अगर बात की जाए तो देय विपत्र अनादृत, जब देय विपत्र अनादृत होते हैं तो इसकी एंट्री होती है BP account debit to creditor, तो क्रेडिटर अकाउंट में बाय बीपी आ जाएगा तीन हजार रुपए।
इसके अलावा अगर बात करें तो प्राप्य पत्र का लेनदारों को हस्तांतरण, यानी कि आपने अपने बीआर को अपने लेनदारों को बेचान कर दिया, जिसकी एंट्री होगी creditor account debit to BR, तो टू बी आर पैंतालीस सौ रुपए, टू बी आर पैंतालीस सौ रुपए लिख दीजिए। लेनदारों को दिए गए विपत्रों का अनादृत होना, इसकी एंट्री होती है debtor account debit to creditor. जब कभी भी लेनदारों को दिए गए विपत्र, बेचान किए गए विपत्र अनादृत होते हैं तो एंट्री होती है debtor account debit to creditor. ये एंट्री सारी आपको शुरू में समझाई गई है, तो ये लिख दीजिए बाय डेटर अट्ठारह सौ रुपए। सारी मदों को लिखने के बाद आपको बता दूं मैं इसमें कौन-कौन सी एंट्रीज नहीं आई हैं, जैसे कि विक्रय वापसी, इसका संबंध देनदार से है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो बट्टा दिया, ये देनदारों से संबंधित है। यहाँ पर दो रोकड़ क्रय दे रखे हैं, ये भी नहीं आएंगे क्योंकि कैश अकाउंट से संबंधित है। बाकी मदों को हमने लिख दिया है। अब बात करते हैं इसके योग की, तो इसके डेबिट का योग आ रहा है तीन लाख छह हजार एक सौ पचास, जबकि क्रेडिट का योग आ रहा है उनचास हजार आठ सौ। अब हम बात करते हैं इसके अंतर की। दो लाख छप्पन हजार तीन सौ पचास रुपए की आपकी उधार क्रय होगी, तो यहां लिख दीजिए बाय परचेज दो लाख छप्पन हजार तीन सौ पचास और दोनों तरफ का योग लगा दीजिए तीन लाख छह हजार एक सौ पचास और तीन लाख छह हजार एक सौ पचास। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या 16 को हम पूरा कर चुके हैं। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या 17 की। निम्न सूचनाओं से कुल क्रय की गणना करें। कुल क्रय मतलब टोटल परचेज, और टोटल परचेज तब निकलती है जब कैश परचेज और क्रेडिट परचेज को जोड़ दिया जाता है। एक अप्रैल को लेनदार दे रखे हैं तीस हजार, इकतीस मार्च को लेनदार दे रखे हैं बीस हजार, देय विपत्र का आरंभिक शेष पच्चीस हजार, देय विपत्र का अंतिम शेष पैंतीस हजार, लेनदारों को रोकड़ भुगतान एक लाख इक्यावन हजार, विपत्र का भुगतान चौवालीस हजार पांच सौ, नकद क्रय एक लाख उनतीस हजार और क्रय वापसी छह हजार। जैसा कि देखकर पता लग चुका है कि अगर कुल क्रय पूछा है तो हमें नकद क्रय तो दिया हुआ है और नकद क्रय कितना दिया हुआ है एक लाख उनतीस हजार, हमें मालूम करना होगा उधार क्रय और दोनों को जोड़ देंगे तो नकद जो कुल क्रय है वो निकल कर आ जाएगा। लेकिन यहां पर उधार क्रय निकालने के लिए क्रेडिटर अकाउंट बनाते हैं, हमें मालूम है, लेकिन हमें बीआर और बीपी का भी ओपनिंग और क्लोजिंग, सॉरी बीपी अकाउंट का भी हमें ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस दिया गया है, तो पहले हमें बीपी अकाउंट बनाना चाहिए ताकि उससे जो इंफॉर्मेशन निकले वो क्रेडिट अकाउंट में जा सके। बीपी एक दायित्व पक्ष की मद है, इसलिए ओपनिंग बैलेंस बाय में और क्लोजिंग बैलेंस टू में ट्रांसफर किया जाएगा। तो आइए बात करते हैं।
बीपी का ओपनिंग बैलेंस पच्चीस हजार और क्लोजिंग बैलेंस पैंतीस हजार। बाय बैलेंस बीडी पच्चीस हजार और टू बैलेंस सीडी पैंतीस हजार। इसके बाद में अगर बात की जाए तो लेनदारों को बीपी से रिलेटेड और कौन सी इंफॉर्मेशन है, विपत्र का भुगतान टू कैश चौवालीस पांच सौ लिख दीजिए। और अब अंतर की राशि जो होगी वो होगी बाय क्रेडिटर, और ये राशि क्या होगी, जितने हमने क्रेडिटर को बीपी में स्वीकार किए हैं जितने लेनदारों से, वो राशि निकल कर आएगी। तो इसका योग लगा लीजिए, इसमें से पच्चीस हजार रुपए लेस कर दीजिए, चौवन हजार पांच सौ, जिसकी एंट्री होगी creditor account debit to BP. तो ये आपके बीपी अकाउंट के अंदर तो आया है बाय क्रेडिटर, और क्रेडिटर अकाउंट के अंदर लिखा जाएगा टू बीपी। चलिए अब बात करते हैं क्रेडिटर अकाउंट की। क्रेडिटर का ओपनिंग बैलेंस तीस हजार है और क्लोजिंग बैलेंस बीस हजार है। एक एंट्री हमने बीपी अकाउंट से निकाली है क्रेडिटर टू बीपी, तो वो लिख दीजिए चौवन पांच सौ। इसके अलावा अगर बात की जाए तो और कौन कौन सी एंट्रीज हैं। लेनदारों को रोकड़ भुगतान creditor account debit to cash, तो टू कैश लिख दीजिए एक लाख इक्यावन हजार। इसके अलावा अगर बात की जाए तो विपत्र का भुगतान जा चुका है, नकद क्रय जा चुका, क्रय वापसी creditor account debit to purchase return, तो टू परचेज रिटर्न छह हजार। अब लगाते हैं इसका योग, और अगर इसके योग की बात की जाए तो ये आ रहा है दो लाख इकतीस हजार पांच सौ, जिसमें से लेस कर दिया जाएगा क्या तीस हजार, तो आपका उधार क्रय निकल कर आ जाएगा दो लाख एक हजार पांच सौ, और टोटल है दो लाख इकतीस हजार पांच सौ, दो लाख इकतीस हजार पांच सौ। अब बात करते हैं टोटल परचेज की। तो टोटल परचेज के लिए आपने जो क्रेडिट परचेज निकाली है कितनी, दो लाख एक हजार पांच सौ, और जो कैश परचेज सवाल में दी गई है एक लाख उनतीस हजार, दोनों को जोड़ दीजिए और दोनों का योग आता है तीन लाख तीस हजार पांच सौ। इसी के साथ आपका प्रश्न संख्या सत्रह पूरा होता है। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या अट्ठारह की।
निम्न सूचनाएं दी गई हैं। आरंभिक लेनदार साठ हजार, लेनदारों का रोकड़ भुगतान तीस हजार, अंतिम लेनदार छत्तीस हजार, विक्रय वापसी तेरह हजार, परिपक्व प्राप्य पत्र सत्ताईस हजार, प्राप्य पत्र अनादृत आठ हजार, क्रय वापसी बारह हजार, बट्टा दिया पांच हजार। वर्ष के दौरान <coughs> उधार क्रय की राशि ज्ञात कीजिए। तो अगर यहां बात की जाए, आपको बनाना है क्रेडिटर अकाउंट और यहां बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन हैं जो क्रेडिटर अकाउंट में नहीं आएगी, जैसे विक्रय वापसी का संबंध क्रेडिटर से नहीं है, परिपक्व प्राप्य पत्र का संबंध क्रेडिटर से नहीं है, प्राप्य पत्र अनादृत हुए उसका संबंध क्रेडिटर से नहीं है, बट्टा दिया इसका संबंध भी क्रेडिटर से नहीं है, क्योंकि बट्टा जो देते हैं वो देनदारों से संबंधित होता है। बाकी मदें आपको क्रेडिटर अकाउंट बनाकर और इंफॉर्मेशन निकालनी है। तो बात करते हैं, ओपनिंग क्रेडिटर दे रखे हैं साठ हजार, तो बाय बैलेंस बी डी साठ हजार। क्लोजिंग क्रेडिटर की अगर बात की जाए तो क्लोजिंग क्रेडिटर आपको दे रखे हैं छत्तीस हजार, तो by balance B D C D to balance C D छत्तीस हजार। इसके अलावा और कौन कौन सी मद है, लेनदारों को रोकड़ भुगतान क्रेडिटर टू कैश तीस हजार और परचेज रिटर्न आपको दी गई है बारह हजार, तो creditor account debit to purchase return. Total जब हम इसका लगाते हैं तो ये आता है अठहत्तर हजार और अठहत्तर हजार से साठ हजार घटाने के बाद राशि आती है अट्ठारह हजार। आपकी पाठ्य पुस्तक में इसका उत्तर सैंतीस हजार दिया गया है, जो कि गलत है, क्योंकि जो सूचनाएं दी गई हैं उसके हिसाब से उधार क्रय की गणना होती है अट्ठारह हजार रुपए। प्रश्न संख्या अट्ठारह को पूरा करने के बाद अब चलते हैं प्रश्न संख्या उन्नीस की ओर। निम्न से वर्ष के दौरान स्वीकृत विपत्र की राशि, यानी आपको बताना है कि कितने क्रेडिटर के आपने बीपी स्वीकार किए हैं। एक अप्रैल 2016 को देय विपत्र एक लाख अस्सी हजार है, इकतीस मार्च 2017 को देय विपत्र दो लाख बीस हजार है। आपको प्रारंभिक शेष और अंतिम शेष दे दिया गया है। ये एक लायबिलिटीज की मद है, इसलिए इसका opening balance by balance BD और closing balance to balance CD लिखा जाएगा। वर्ष के दौरान अनादृत देय विपत्र अट्ठाईस हजार रुपए, जिसकी एंट्री होती है अनादृत प्राप्य पत्र के देय विपत्र की एंट्री होगी BP account debit to creditor, तो बीपी अकाउंट में लिखा जाएगा टू क्रेडिटर। वर्ष के दौरान परिपक्व देय विपत्र जिसकी एंट्री होती है BP account debit to cash. बस इतनी ही सूचनाएं हैं। तो आइए एक बार फिर से आपको बता दें, opening balance by balance BD, closing balance to balance CD. वर्ष के दौरान अनादृत प्राप्य पत्र की एंट्री होगी बीपी टू क्रेडिटर तो टू क्रेडिटर, और वर्ष के दौरान परिपक्व देय पत्र की एंट्री होगी BP account debit to cash. तो चलिए शुरू करते हैं। ओपनिंग बैलेंस एक लाख अस्सी हजार और क्लोजिंग बैलेंस दिया गया है दो लाख बीस हजार। इसके बाद में अगर बात करें तो दो एंट्रीज और हैं। वर्ष के दौरान अनादृत देय पत्र जिसकी एंट्री होगी BP account debit to creditor, तो ये लिख दीजिए टू क्रेडिटर अट्ठाईस हजार।
और वर्ष के दौरान आपने जो पैसा चुकाया है वो चुकाया पचास हजार, जिसकी एंट्री होगी बीपी टू कैश पचास हजार। अब इसका जोड़ बाकी कर लीजिए और जब हम इसका योग लगाते हैं तो इसका जो योग है वो आता है आपके दो लाख अट्ठानवे हजार डेबिट पक्ष का, और क्रेडिट पक्ष की बात करें तो एक लाख अस्सी हजार, और जब अंतर हम निकालें तो इसका अंतर आता है एक लाख अट्ठारह हजार, यानी वर्ष के दौरान आपने एक लाख अट्ठारह हजार के क्रेडिटर्स का बीपी एक्सेप्ट किया है। तो ये लिख दीजिए बाय क्रेडिटर एक लाख अट्ठारह हजार और दोनों तरफ का योग लगा दीजिए दो लाख अट्ठानवे हजार और दो लाख अट्ठानवे हजार। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं प्रश्न संख्या 20 की। नीचे दी गई सूचनाओं से वर्ष के दौरान परिपक्व विपत्र की राशि ज्ञात कीजिए। ये परिपक्व विपत्र का मतलब यानी ये बताइए कि कितने बीआर ऐसे हैं जो वर्ष के दौरान कैश में कन्वर्ट हो गए, यानी कि जिसकी एंट्री होती है cash account debit to BR. देय विपत्र अनादृत, अच्छा ये सूचनाएं देय विपत्र की हैं, तो देय विपत्र की अगर बात करें तो इसका मतलब है आपको कितना पैसा बीपी को वर्ष के दौरान चुकाना पड़ा, जिसकी एंट्री होती है बीपी टू कैश। देय विपत्र अनादृत सैंतीस हजार अनादृत होने की एंट्री होगी, अभी अभी आपको बताई थी BP account debit to creditor. देय विपत्र का अंतिम शेष ये आ जाएगा टू बैलेंस सीडी, प्रारंभिक शेष बाय बैलेंस बीडी। स्वीकृत देय विपत्र इसकी एंट्री होती है creditor account debit to BP, तो बीपी अकाउंट में आ जाएगा बाय क्रेडिटर। और चेक अनादृत इसमें नहीं आएगा क्योंकि चेक अनादृत होने की एंट्री होती है अगर क्रेडिटर का चेक अनादृत हुआ है तो यहां पर एंट्री होगी आपके, मान लीजिए आपने क्रेडिटर को चेक दिया है तो उसकी एंट्री जब आप चेक देते हैं तो क्रेडिटर टू बैंक आप करते हैं तो डिसऑनर होने पर उल्टी एंट्री होती है, लेकिन वैसे देखा जाए तो चेक की जो एंट्री है वो देनदारों से संबंधित है, तो ये एंट्री इसमें नहीं आएगी। चलिए शुरू करते हैं। तो हमें बीपी अकाउंट बनाना है। बीपी का ओपनिंग बैलेंस है सत्तर हजार और क्लोजिंग बैलेंस है पिचासी हजार, तो बाय बैलेंस बीडी तो लिख दीजिए सत्तर हजार और यहां लिख दीजिए पिचासी हजार। इसके बाद अगर बात की जाए तो स्वीकृत देय विपत्र जिसकी एंट्री होती है creditor account debit to BP, तो बाय क्रेडिटर और अमाउंट होगा इसका स्टूडेंट्स नब्बे हजार रुपए। देय विपत्र अनादृत, अनादृत देय विपत्र की एंट्री होती है BP account debit to creditor सैंतीस हजार, ये लिख दीजिए सैंतीस हजार रुपए। और अब अंतर की राशि आपको बतानी कि कितनी, क्या पूछ रहा है, परिपक्व यानी कितने बीपी को आपने पैसा चुकाया। तो अब बात करते हैं इसके योग की। तो इधर का जो योग है स्टूडेंट्स वो आ रहा है आपके एक लाख साठ हजार रुपए और इधर का जो योग है वो आ रहा है आपके एक लाख बाईस हजार रुपए। और अंतर की राशि जो इसमें आ रही है स्टूडेंट्स वो आएगी अड़तीस हजार रुपए। तो टू कैश लिख दीजिए अड़तीस हजार, यानी वर्ष के दौरान अड़तीस हजार के बीपी का आपने भुगतान किया, वर्ष के दौरान अड़तीस हजार के बिल परिपक्व हो गए। प्रश्न संख्या 20 को पूरा करने के बाद अब बात करते हैं प्रश्न संख्या 21 की। निम्न से देय खाते बनाएं। देय का मतलब बीपी भी हो सकता है, क्रेडिटर भी हो सकता है और दोनों का जॉइंट रूप भी हो सकता है। सूचनाओं को पढ़कर पता लगेगा। स्वीकृत विपत्र एक लाख पांच हजार है, प्राप्त बट्टा इसके एंट्री क्रेडिटर टू बीपी, प्राप्त बट्टा creditor to discount, purchase return creditor to purchase return, विक्रय वापसी इसकी एंट्री होती है sales return account debit to debtor, देय खाते को रोकड़ का भुगतान। अब देय खाते अगर क्रेडिटर है तो क्रेडिटर टू कैश और बीपी है तो बीपी टू कैश और दोनों है तो दोनों एक साथ पेबल टू कैश। विपत्र का लेनदारों को हस्तांतरण, तो यहां अगर बात की जाए तो विपत्र का लेनदारों को हस्तांतरण यानी आपने देय विपत्र लेनदारों को बेचा है जिसकी एंट्री होगी creditor account debit to BR. बेचे गए प्राप्य विपत्र अनादृत, ये बहुत अच्छी एंट्री है, ये बेचे गए विपत्र अनादृत अगर होते हैं तो इसकी एंट्री होती है डेटर टू क्रेडिटर। ये सब एंट्रीज आपको शुरुआत में सिखाई गई है। डूबत ऋण जिसकी एंट्री होगी बैड डेट्स टू डेटर। देय खातों का शेष, तो यहां सूचनाओं से पता चलता है कि इसमें क्रेडिटर अकाउंट आपको बनाना है। देय से मतलब यहां पर क्रेडिटर अकाउंट आपको बनाना होगा, क्रेडिटर के ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों बैलेंस दिए हुए हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्रेडिटर की अगर बात करें, जब देय का मतलब है तो देय वैसे बीपी और क्रेडिटर दोनों को जॉइंट रूप में बोला जाता है, पेबल अकाउंट्स। तो बाय बैलेंस बीडी तो लिखेंगे पिचासी हजार और ओपनिंग बैलेंस की बात करें तो ओपनिंग बैलेंस इसमें नहीं दिया गया है, चलिए वो ज्ञात कर लेंगे। जो जो सूचनाएं हैं पहले हम क्रेडिटर अकाउंट में उसकी एंट्री करते हैं। स्वीकृत विपत्र, इसकी एंट्री होगी creditor account debit to BP, तो टू बीपी लिख दीजिए एक लाख पांच हजार। जो जो सूचनाएं हमें मिलती जा रही है वो वो हम लिखते जाते हैं। प्राप्त बट्टा टू डिस्काउंट सत्रह हजार, क्रय वापसी टू परचेज रिटर्न नौ हजार, विक्रय वापसी नहीं आएगा, देखा तो क्रेडिटर टू कैश पचास हजार, प्राप्य पत्र का लेनदारों को हस्तांतरण, इसकी एंट्री होगी creditor account debit to BR, तो टू बी आर लिख दीजिए पैंतालीस हजार। बेचे गए विपत्रों का अनादरण, इसकी एंट्री होती है डेटर टू क्रेडिटर, तो बाय डेटर आएगा सत्रह हजार।
इसके अलावा अगर बात करें तो डूबत ऋण नहीं आएगा क्योंकि डेटर अकाउंट से संबंधित है। देय खातों का अंतिम शेष दे रखा है पिचासी हजार, तो ये लिख दीजिए पिचासी हजार टू बैलेंस सीडी, और साथ ही साथ उधार क्रय भी दिया हुआ है तो बाय परचेज दो लाख पंद्रह हजार। अब योग लगा लीजिए और जो अंतर की राशि होगी वो ओपनिंग बैलेंस होगा, और ओपनिंग बैलेंस स्टूडेंट्स टॉप पर लिखा जाता है, तो हम यहां लिखेंगे बाय बैलेंस बीडी। चलिए मालूम करते हैं। तो अब इसका योग अगर हम लगाते हैं तो इसका जो योग है वो आ रहा है तीन लाख ग्यारह हजार डेबिट पक्ष का और दो लाख बत्तीस हजार क्रेडिट पक्ष का, और दोनों तरफ का टोटल लगा दें। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या 22 की। वर्ष के दौरान प्राप्त बिल की राशि की गणना करें। ओपनिंग बैलेंस दे रखा है, संपत्ति की मद है पिचहत्तर हजार टू बैलेंस बीडी, अनादृत प्राप्य पत्र। वैसे बीआर के अनादृत होने की बहुत सारी प्रविष्टियां होती हैं, चार अलग अलग एंट्रीज बताई हैं आपको, लेकिन जब कोई सूचना नहीं है तो आप ये माने बिल हमारे पास है तब एंट्री होगी डेटर टू बीआर। प्राप्त बिल परिपक्व, परिपक्व हो जाता है, अगर बिल बीआर परिपक्व हो जाता है तो इसकी एंट्री होती है cash account debit to BR. लेनदारों का हस्तांतरण किया क्रेडिटर टू बीआर। अंतिम शेष, चलिए तो बनाते हैं अकाउंट। टू बैलेंस बीडी पिचहत्तर हजार सबसे पहले लिखेंगे और बाय बैलेंस सीडी पैंसठ हजार जो क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है वो लिख दीजिए। इसके बाद और सूचना है अनादृत प्राप्य पत्र, तो इसकी एंट्री होती है डेटर टू बी आर, तो बाय डेटर लिख दीजिए पच्चीस हजार। उसके बाद में प्राप्त बिल परिपक्व cash account debit to B R, तो बाय कैश लिख दीजिए और बाय कैश में एक लाख तीस हजार। प्राप्य बिलों का लेनदारों का हस्तांतरण क्रेडिटर टू बी आर, तो बाय क्रेडिटर लिख दीजिए पंद्रह हजार और अब जोड़ बाकी कर कर इसका अंतर निकाल दीजिए। अगर इसका जोड़ हम करें स्टूडेंट्स तो इसका जो जोड़ है वो आ रहा है दो लाख पैंतीस हजार और इसमें से लेस कर दीजिए पिचहत्तर हजार रुपए, एक लाख साठ हजार के बीपी जो है, बीआर जो है वो आपने स्वीकार किए हैं, तो अकाउंट की हेडिंग गलत लगी हुई है, ये है बीआर अकाउंट और यहां लिख दीजिएगा एक लाख साठ हजार रुपए और टोटल है दोनों तरफ से दो लाख पैंतीस हजार और दो लाख पैंतीस हजार। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या तेईस की। निम्न सूचनाओं से अनादृत प्राप्य विपत्र की राशि की गणना करें। बीआर का opening balance to balance BD, प्राप्य पत्र परिपक्व, इसके एंट्री होती है cash account D, cash account debit to BR तो बाय कैश। प्राप्य पत्रों का हस्तांतरण यानी लेनदारों को आपने बेचा है तो इसकी एंट्री होगी क्रेडिटर टू बीआर तो बाय क्रेडिटर। प्राप्य पत्रों का अंतिम शेष to balance CD, sorry by balance CD पचास सात सौ। प्राप्त प्राप्य पत्र इसकी एंट्री होती है बी आर टू डेटर तो टू डेटर एक लाख पचास हजार। तो आइए शुरू करते हैं, बी आर अकाउंट बनाएंगे। सबसे पहले बी आर अकाउंट की, बी आर अकाउंट की अगर बात करें तो सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस लिखें एक लाख बीस हजार रुपए और क्लोजिंग बैलेंस लिखें आप। क्लोजिंग बैलेंस की अगर बात करें तो अंतिम शेष आपको दे रखा है पचास हजार सात सौ रुपए। बाकी मदों की एंट्रीज कर दीजिए। प्राप्य पत्र परिपक्व, इसकी एंट्री होगी cash account debit to BR तो बाय कैश लिख दीजिए एक लाख पचासी हजार। प्राप्य पत्रों का हस्तांतरण, इसकी एंट्री होती है क्रेडिटर टू बी आर तो बाय क्रेडिटर बाईस आठ सौ। आगे बात की जाए तो प्राप्य पत्रों का अंतिम शेष लिख चुके हैं। प्राप्त प्राप्य पत्र देनदारों से प्राप्य पत्र प्राप्त होते हैं जिसकी एंट्री होती है BR account debit to debtor तो टू डेटर लिख दीजिए एक लाख पचास हजार। और अब बात करते हैं जोड़ बाकी की, तो डेबिट का योग तो बिल्कुल सिंपल सा आ रहा है दो लाख सत्तर हजार और अगर क्रेडिट की बात करें तो क्रेडिट का योग आ रहा है दो लाख अट्ठावन हजार पांच सौ और जब अंतर निकालते हैं इसका तो स्टूडेंट्स वो आता है ग्यारह हजार पांच सौ जो कि होगा अनादृत प्राप्य पत्र की एंट्री होती है debtor account debit to B R. तो अनादृत प्राप्य पत्र इन्होंने पूछे हैं, इन्होंने कहा अनादृत प्राप्य पत्र तो बाय डेटर आ जाएगा ग्यारह हजार पांच सौ और दोनों तरफ का टोटल लगा दीजिएगा दो लाख सत्तर हजार और दो लाख सत्तर हजार। इसी के साथ प्रश्न संख्या तेईस पूरा होता है। आगे के वीडियो में मिलेंगे आगे के अंकित प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।